Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ। बहुत ही प्रिटी हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर करूँगी। सिंगल ऑयली ब्रेड मैंने बनाई है जिसमें मैंने रिबन का यूज़ किया है। उसके बाद मैंने बहुत सुंदर बन बनाया है, हैवी बन बनाया है। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज़ मैंने जशन को हेयर वॉश करवाया। हेयर वॉश करवाने के बाद मैंने उसके बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग की है। सभी टैंगल्स को मैंने रिमूव कर दिया है। आप उसके लॉन्ग ऑयली हेयर देख सकते हैं। सारे टैंगल्स को मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर दिया है। तो अब मैं उसके बालों पर कॉम्बिंग कर रही हूँ। सबसे पहले तो मुझे हाई पॉनीटेल करनी है। उसके बाल इतने ज़्यादा हैवी हैं कि हाथों में बिल्कुल भी उसके बाल नहीं आते हैं। मतलब ना ए, उसके बाल ना बिल्कुल हमारे हाथों में नहीं आते। पॉनीटेल करना, जूड़ा करना या फिर उसे पटका वेयर करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जब हम उसे पटका भी वेयर करते हैं तो उसका जूड़ा इतना ज़्यादा हैवी बन जाता है। इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा ऑयल उसके बालों में लगा देती हूँ जिससे कि उसके बाल थोड़े हैवी कम हो जाते हैं। तो एक मैंने सिंपल रबड़ बैंड डाला है, पॉनीटेल कर दी है, टाइट पॉनीटेल की है, टाइट हाई पॉनीटेल की है। बालों पर आप शाइन देख सकते हैं क्योंकि बालों में बहुत ज़्यादा ऑयल लगा हुआ है। आप उसके बालों की लेंथ देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा अच्छी है। बहुत ज़्यादा उसके बालों की लेंथ इंक्रीज़ हो रही है। ब्रेड तो इतनी ज़्यादा सुंदर लगती है ना जब मैं उसके बालों में बनाती हूँ। लूज़ ब्रेड मैंने बनाई है, बहुत ज़्यादा टाइट ब्रेड मैंने नहीं बनाई है, टाइट पॉनीटेल मैंने की है। आप उसकी ब्रेड देखिए कितनी ज़्यादा मोटी उसकी ब्रेड होती है, इतने हैवी बाल उसके हैं। ब्रेड बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। जशन के बालों में जब भी मुझे कोई हेयर स्टाइल करना होता है तो मैं सबसे पहले उसके बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग करती हूँ, हैवी हेयर ऑयलिंग करती हूँ, क्योंकि ना ऑयलिंग के बगैर तो उसके बालों में कॉम्बिंग भी नहीं हम कर सकते हैं, इतने हैवी उसके बाल हैं। तो देखिए कितनी लॉन्ग मैंने उसके ब्रेड बनाई है। फिर मैंने वाइट कलर के रिबन का यूज़ किया है, इसे भी मैंने ब्रेड के साथ ही कवर कर दिया है। इसी का यूज़ करके मैं बन बनाऊंगी। गाइज़ अगर आपके बाल लंबे नहीं होते हैं या फिर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो आप ऑयलिंग करने के बाद ना इस तरह से आ, आ, मतलब रिबन का यूज़ कीजिए। रिबन के यूज़ से भी ना हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे होते हैं। जब हम छोटे होते थे, स्कूल जाते थे तो रिबन ही हम वेयर करते थे, दो करेले करते थे तो बाल इतने ज़्यादा लंबे हो जाते हैं इससे। ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगर आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं तो ऑयलिंग करने के बाद रिबन वेयर कीजिए, बालों को कवर करके रखिए तो आपके बाल बहुत जल्दी लंबे होंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने रिबन का यूज़ किया है, उसकी ब्रेड तो ख़त्म ही नहीं होती है, मतलब इतने लंबे उसके बाल हैं। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर, कितनी प्यारी ऑयली ब्रेड उसकी लग रही है और कितनी हैवी है। तो देखिए इस तरह से मैंने रिबन का यूज़ किया। आप कोई भी कलर का रिबन ले सकते हैं। मैंने ये मोटे वाले चौड़े वाले वाइट रिबन का यूज़ किया है।
इसके बाद जब मैंने बन बनाया था ना तो इतना हैवी बन बना था ना कि मतलब इतने लंबे बाल अगर मेरे होते या फिर किसी भी गर्ल के होते तो कितनी अच्छी अपने बालों की केयर करती। जशन के बालों की केयर तो हमें ही करनी पड़ती है, वो तो बिल्कुल केयरलेस है। उसे तो बहुत मुश्किल लगता है कि मेरे बाल क्यों इतने लंबे हैं। तो देखिए फिर मैंने ब्रेड को इस तरह से थोड़ा ओपन कर दिया जिससे ब्रेड और ज़्यादा हैवी लग रही थी। आप चाहे तो किसी हेयर एसेसरी का यूज़ कर सकते हैं, हेयर बैंड, टिक टैक, किसी भी पिन का यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपका हेयर स्टाइल और ज़्यादा सुंदर लगने लग जाता है। तो देखिए बाद में मैंने इस तरह से बन बनाया है, ब्रेडेड ऑयली बन है ये With using white ribbon. और आप इसकी लुक देखिए बन की कितनी ज़्यादा सुंदर आई है, कितना सुंदर, कितना हैवी बन लग रहा है। तो आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी है, जशन के बाल कैसे लगे हैं, आपने कमेंट करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। कमेंट करके बताना है कि हमें जशन की वीडियो कैसी लगी है और हम कौन-कौन सी वीडियो जशन की देखना चाहते हैं। जशन आप सबके कमेंट रीड करता है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए। लाइक तो बहुत कम करते हैं आप, वीडियो ज़रूर देखते हैं बट लाइक ज़रूर लाइक कभी भी नहीं करते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देखिए जैसे ही वीडियो मैंने ख़त्म किया तो उसी टाइम मैंने उसके बन को ओपन कर दिया है, ब्रेड को ओपन किया और उसके जूड़ा किया है। आप उसकी ब्रेड बिल्कुल क्लोज से देख सकते हैं कि कितनी हैवी, कितनी सुंदर ब्रेड है। बालों में जब ऑयल लग जाता है ना तो बालों में शाइन बहुत ज़्यादा अच्छी आ जाती है, बाल और भी ज़्यादा सुंदर लगने लग जाते हैं। आप चाहे तो ना रिबन का यूज़ करके इस तरह से ब्रेड ओपन भी रख सकते हैं, किसी भी रबड़ से इसे सिक्योर करने के बाद इसे ओपन ही छोड़ सकते हैं। और चाहे तो बन बना लीजिए, करेले कर लीजिए। तो देखिए उसी टाइम मैंने उसकी ब्रेड को ओपन किया है और उसे जूड़ा किया है, उसे पटका वेयर किया है, क्योंकि जशन रूटीन में पटका वेयर करके ही रखता है। घर में कभी भी मैं उसके ब्रेड नहीं बनाती हूँ, वो जूड़ा करके ही रखता है। अब तो काफ़ी टाइम से आप जशन की वीडियोस देख रहे हैं तो आप सब ये जानते हैं कि वो एक सिख बॉय है और मैं तो ना ना ही ना ही मैंने कभी उसके बालों में कैंची का यूज़ किया है। बहुत अच्छी मैं उसके बालों की केयर करती हूँ। तो गाइज़ आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए thank you, bye.